Hello friends, welcome to Manju knitting channel. Friends, ये देखिए आज मैं आपके लिए कितना सुंदर सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, ये देखने में जितना सुंदर लग रहा है, इसे बनाना उतना ही आसान है। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से ऐसे नज़र आ रहा है और बैक साइड से ये देखिए ऐसे नज़र आएगा। बिल्कुल साफ पता चल रहा है कहाँ पे हमने सीधे सीधे डाले हैं, कहाँ पे हमने जाली डाली है। उल्टी साइड से भी वे बिल्कुल साफ साफ नज़र आ रहा है। बिल्कुल आसान डिज़ाइन है फ्रेंड्स। इस डिज़ाइन को आप किसी भी कलर में बना लें, लाइट कलर में, डार्क कलर में, किसी भी कलर में बना लें, हर कलर में ये डिज़ाइन बहुत सुंदर लगने वाला है। इसको बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए होंगे, ये देखिए यहाँ से ट्वेल्व ट्वेल्व के मल्टीपल से आप फंदे डालते जाएंगे। ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व, लास्ट में plus eight plus two S stitch, ऐसे फंदे डालेंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पे बिल्कुल अच्छी तरह से सेट आ जाएगा। सबसे पहले आप क्या करेंगे, बॉर्डर बनाएंगे। ये देखिए मैंने एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा ऐसा बॉर्डर बनाया। अगर आपने बॉर्डर के ऊपर फंदे बढ़ाने हैं तो आपको लास्ट वाली बॉर्डर की ये लास्ट वाली जो रो है, उल्टी रो, यहाँ से फंदे बढ़ाने पड़ेंगे। फिर क्योंकि हमने स्टा-, स्टार्टिंग राइट साइड से करनी है तो इसलिए उल्टी रो में आप फंदे बढ़ा लें और फिर सीधी साइड से आप इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करें। सबसे पहले आप फंदे एडजस्ट करेंगे ट्वेल्व ट्वेल्व के हिसाब से, फिर एट फंदे, उसके बाद टू फंदे एस स्टिच के लिए ऐसे फंदे डालेंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पे बिल्कुल अच्छी तरह से सेट बैठ जाएगा। इसको बनाने के लिए आप भी मेरे साथ साथ ही बनाना फ्रेंड्स, पहले फंदे डाल लेना, मेरे साथ साथ ही बनाना। मेरे साथ साथ ही बनाओगे, मैं बोल के पूरा रिपीट करती जाऊंगी। मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं उस डिज़ाइन को पूरी तरह से आपको बोल बोल के बताऊं, ताकि जब भी आप डिज़ाइन बनाने लगें तो बनाते समय आपको कोई भी परेशानी ना हो, आप बिल्कुल आसानी से उस डिज़ाइन को आप बना लें। तो फ्रेंड्स, आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर किया करें, बेल आइकन फ्रेंड्स ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलो फिर इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। कैसे बनाएंगे, आप भी पहले फंदे डाल लें। ये देखिए मैंने twelve plus twelve plus eight प्लस टू स्टिच फंदे डालिए। ये देखिए, अब इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करेंगे। डिज़ाइन की फर्स्ट रो राइट साइड, सबसे पहले पहला फंदा सीधा बना लेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, फिर दो फंदे हम पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे। ये देखिए, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे। यहाँ तक हमारे ये देखिए एक डिज़ाइन हमने बना लिया है। अब फिर से हमें दो फंदे उल्टे, उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, फिर से दो फंदे हम पीछे की तरफ से दो का एक कर लेंगे। ऐसे ही करते जाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाते जाएंगे, दो फंदे सीधे बनाते जाएंगे, जाली बनाएंगे, दो फंदे पीछे की तरफ से दो का एक करते जाएंगे। फर्स्ट रो हमारी पूरी ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली, दो फंदे पीछे से दो का एक करेंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली, दो फंदे पीछे की तरफ से एक करेंगे, लास्ट वाले दो फंदे उल्टे, स्टिच हमें सीधा बनाना है। डिज़ाइन की फर्स्ट रो। आप क्या करेंगे, डिज़ाइन की सेकंड रो उल्टी साइड, रॉन्ग साइड, पहला फंदा स्किप कर लेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक जाली वाला भी उल्टा आएगा, दो फंदे उल्टे, फिर से जाली बनाएंगे। अब उल्टा बनाते हुए दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर से दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली वाला फंदा फ्रेंड्स उल्टा आ रहा है, जाली बनाएंगे, फिर उल्टा बनाते हुए दो का एक करेंगे। पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। दो फंदे सीधे बनाते जाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाते जाएंगे, जाली बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे उल्टा बनाते हुए, दो सीधे, दो उल्टे, जाली बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे उल्टा बनाते हुए, फिर से दो सीधे, दो उल्टे, जाली बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे उल्टा बनाते हुए, दो सीधे, स्टिच उल्टा निकालेंगे। हमारी सेकंड रो कंप्लीट हुई। फिर से हमें फर्स्ट रो की तरह बनाना है। पहला फंदा स्किप कर लेंगे, दो फंदे उल्टे, जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी वैसे ही हमें ये थर्ड रो बनानी है। दो सीधे जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे। पूरी रो ऐसे ही कंप्लीट करनी है हमें, दो उल्टे बनाते हुए, दो सीधे, जाली, दो का एक पीछे की तरफ से। पूरी रो कंप्लीट कर लेते हैं। थर्ड रो हमारी कंप्लीट हुई। फोर्थ रो हमें सेकंड रो की तरह बनानी है। पहला फंदा स्किप करेंगे, दो फंदे सीधे बना लेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे, जैसे हमने सेकंड रो बनाई थी, जाली वाला फंदा भी उल्टा आएगा। जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे उल्टा बनाते हुए, फिर से दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे उल्टा बनाते हुए। ऐसे ही बनाते हुए हमें फोर्थ रो पूरी कंप्लीट करनी है।
ये डिज़ाइन की हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हुई। सेकंड रो हमने फर्स्ट और सेकंड रो बनाई थी, थर्ड और फोर्थ हमने फर्स्ट और सेकंड की तरह बनाई। अब क्या करेंगे, अब हमें यहाँ पे थोड़ा चेंज करना है। पहला फंदा स्किप करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे। अब ये देखिए, अब पीछे वाले दो फंदे, पीछे से दो फंदे हम आगे लाएंगे। ये देखिए पीछे वाली साइड के दो फंदे, पीछे वाली साइड के दो फंदे हम आगे लाएंगे और आगे वाले दो फंदे हम इस साइड पे लाएंगे। ये देखिए, अब इन चार फंदों को हम सीधा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार। ये हम फिफ्थ रो में अदला बदली कर रहे हैं फ्रेंड्स। फिर से दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे पीछे की तरफ से। ये देखिए पीछे की तरफ से। फिर से दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। एक डिज़ाइन पे हमने अदला बदली करनी है, एक डिज़ाइन वैसे ही चलेगा। एक डिज़ाइन पे अदला बदली कर रहे हैं, एक डिज़ाइन वैसे ही चलेगा। ये देखिए अब इसकी अदला बदली की, इसको हम सीधा चला रहे हैं तो अब इसकी अदला बदली करेंगे। दो फंदे पीछे से आगे लाएंगे और आगे वाले फंदे पीछे लेके जाएंगे। ये देखिए आगे लाएंगे और आगे वाले फंदे, ये दो फंदे हम पीछे लेके जाएंगे और सीधे बनाएंगे। चार फंदों को हम सीधा बनाएंगे। फिर से दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे पीछे की तरफ से। ये देखिए यहाँ पे हमने एक फंदे, एक डिज़ाइन में हमने अदला बदली की, एक डिज़ाइन हम सीधा चला रहे हैं अभी, फिर इस डिज़ाइन की अदला बदली की, ये डिज़ाइन सीधा चला रहे हैं। अब आगे फिर से हमें डिज़ाइन की अदला बदली करनी है, चार फंदों की करनी है फ्रेंड्स। ये देखिए इन फंदों को पीछे से आगे लाएंगे, पीछे से आगे लाएंगे और आगे वाले फंदे हम पीछे लेके जाएंगे। फिर इन चार फंदों को हमें सीधा बनाना है। एक, अब इन चार फंदों को हमें सीधा बनाना है। दो फंदों को उल्टा बनाएंगे लास्ट वाले और एस स्टिच को सीधा बनाएंगे। ये देखिए दो फंदों की अदला बदली, चार फंदों की अदला बदली, ये फंदे सीधे चल रहे हैं। आपको बड़े डिज़ाइन में बताती हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमने अदला बदली की, ये पूरी वैसे ही चल रही है अभी डिज़ाइन, अदला बदली की, ये सीधा चल रहा है। ये हमें ऐसे ही करना है, हमें फिफ्थ रो में हमें चेंज करना है। ये देखिए डिज़ाइन फ्रेंड्स फिफ्थ रो में हमारा चेंज होगा। अब हम सीधा सीधा बनाएंगे, कंटिन्यू करेंगे इस डिज़ाइन को। उल्टी रो, सिक्स्थ रो, पहला फंदा स्किप करेंगे, दो फंदे सीधे। अब सीधे फंदे फ्रेंड्स ये देखिए साफ नज़र आ रहे हैं। दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, उल्टी साइड से दो का एक करेंगे, फिर से दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे, स्टिच उल्टा। ये देखिए, फिर से हमें सीधी रो, पहला फंदा स्किप करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर से दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे। लास्ट में दो फंदे उल्टे, एस स्टिच हम सीधा बनाएंगे। उल्टी रो में जो फंदे उल्टे नज़र आ रहे हैं, ये देखिए सीधे नज़र आ रहे हैं, इन्हें पहले सीधा बना लेते हैं। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली वाला फंदा उल्टा आ रहा है, जाली बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे उल्टा बनाते हुए, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, दो का एक करना है, उल्टा बनाते हुए दो का एक करना फ्रेंड्स। सीधी रो में सीधा बनाते हुए और उल्टी रो में उल्टा बनाते हुए, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे उल्टा बनाते हुए। उल्टी रो में पूरी रो हमें ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट करनी है। दो फंदे सीधे बनाएंगे उल्टी रो में, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, फिर उल्टा बनाते हुए दो का एक करेंगे। लास्ट में दो फंदे सीधे, स्टिच उल्टा।
ये देखिए, दो बार हमने ये देखिए फोर रो बनाई, फिफ्थ रो में हमने डिज़ाइन को यहाँ पे अदला बदली की। फिर से हमें फोर रो और बना के कंप्लीट करनी, एक सीधी, एक उल्टी, एक सीधी, एक उल्टी। दो हमने बना ली है, दो और बनाएँगे, फिर हमारा डिज़ाइन चेंज होगा। तो दो रो पहले और बना के कंप्लीट कर लेते हैं। पहला फंदा स्किप किया, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएँगे, फिर से पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली, दो का एक करेंगे पीछे की तरफ से, फिर से दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे पीछे की तरफ से, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, दो का एक करेंगे पीछे की तरफ से, लास्ट में दो फंदे उल्टे, ए स्टिच सीधा। अब उल्टी रो कंप्लीट करेंगे। पहले पहला फंदा स्किप करेंगे, दो फंदे जो सीधे नज़र आ रहे हैं इन्हें सीधा बना लेंगे, दो फंदे उल्टे, जाली बनाएंगे, उल्टा बनाते हुए दो का एक करेंगे, दो फंदे सीधे। पूरी रो हमें ऐसे ही बना के कंप्लीट करनी है। लास्ट में दो फंदे जो सीधे आ रहे हैं वो सीधे बनाएंगे, एज स्टिच हम उल्टा बनाएंगे।
पहले हमने फोर रो बनाई तो फिर यहाँ पे चेंज किया, अदला बदली की, फिर हमने फोर रो और बनाई, अब फिर से हम अदला बदली करेंगे। पहले हमने इस डिज़ाइन की अदला बदली की थी, अब इस डिज़ाइन की अदला बदली करेंगे। पहला फंदा स्किप कर लेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। यहाँ पे डिज़ाइन वैसे ही चलता जाएगा क्योंकि यहाँ पे हमने पहले अदला बदली की थी, अब यहाँ पे करनी है। धागा पीछे करेंगे, पीछे की तरफ से दो फंदे हम आगे लाएंगे और आगे वाले फंदे हम पीछे वाली साइड पे लेके जाएंगे। ये देखिए इधर लेके आएंगे और इन चार फंदों को हमें सीधा सीधा बनाना है, चार फंदों को हमें सीधा सीधा बनाना है। फिर से वैसा ही करेंगे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर से यहाँ पे हमें अदला बदली करनी है, पीछे की तरफ से ये देखिए बैक साइड से दो फंदे आगे लाएंगे, इधर लाएंगे आगे की तरफ, फिर इन चार फंदों को हमें सीधा सीधा बनाना है। एक, दो, तीन, चार। फिर से आगे वैसे ही कंटिन्यू करेंगे डिज़ाइन को। दो उल्टे, दो फंदे सीधे, जाली बनाएंगे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे, एज स्टिच हमें सीधा निकालना है। ये देखिए ये डिज़ाइन जब बनाएंगे तो ऐसे बनता जाएगा, बड़े प्रोजेक्ट पे डालोगे तो ये डिज़ाइन ऐसे बन के आएगा। ये देखिए इसे बना के फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you for your time. आगे मिलेंगे नई वीडियो के साथ।